Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं ब्रेड से paneer Pockets. इसे हम बनाएंगे पिज़्ज़ा के फ्लेवर में। तो recipe को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर शुरू करते हैं हम अपनी paneer pocket पिज़्ज़ा।
तो यहाँ पे मैंने ये ब्रेड पीस लिए हैं चार, और इन्हें हमें फ़्लैट करना है, यानी कि हम एक एक ब्रेड पीस को लेंगे और उसे इस तरह से बेलन की सहायता से हम बेल लेंगे। ऐसे जो एक्स्ट्रा उसका फ्लफीनेस है वो निकल जाएगी और जो हमारी ब्रेड है ना वो अच्छे से फ्लैट हो जाएगी। इससे ये होता ही है कि जो हमारी ब्रेड है ना वो तेल कम ऑब्ज़र्व करती है। तो ये देखिए इस तरह से, और ऐसे ही हम सारी ब्रेड को बेलन से फ्लैट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारी ब्रेड्स को इसी तरह से बेल लिया है और अब हम इसके किनारे अलग करेंगे। तो चाकू की सहायता से हम इसके चारों किनारों को इस तरह से निकाल देंगे। इससे हमारी ब्रेड में एक इवन शेप आ जाएगी। तो देखिए सारी ब्रेड्स को किनारों को मैंने अलग कर दिया है और अब हम इसकी स्टफिंग बनाएंगे। तो स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है और ये 100g paneer लिया है जिसे मैंने कद्दूकस से कस लिया है। इसे इस पे डालेंगे और साथ ही में अब हम इसमें डालेंगे वेजिटेबल्स। तो उसमें मैंने यहाँ पे ली है प्याज, शिमला मिर्च और ये टमाटर का बीज का पार्ट निकाल दिया है मैंने। ये देखिए इसमें उसके बीज और रस नहीं है, तो ये ड्राई सा है, ये भी ले लेंगे। और इसके अलावा अगर आपको कोई और वेजिटेबल अच्छी लगती हो तो आप वो भी ले सकते हैं, गाजर ले सकते हैं, बीन्स ले सकते हैं, जो भी आपके बच्चे अच्छे से खाते हैं तो वो आप सभी ले सकते हैं। मेरे पास इस वक्त यही सब्जियां थी तो मैंने यही ली हैं। इन्हें मिक्स कर देंगे। साथ ही में हम अब इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। 1 teaspoon oregano, 1 teaspoon red chilli flakes और यहाँ पे 2 चम्मच हम लेंगे pizza sauce. तो ये 2 चम्मच pizza sauce इसमें डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून डालेंगे इसमें हम black pepper, half teaspoon हम इसमें नमक डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये लीजिए, स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है। चलिए हम अपने paneer Pockets की तैयारी कर लेते हैं। तो एक ब्रेड लेंगे इस तरह से और उसमें एक चम्मच हम स्टफिंग लेंगे और उसे इस तरह से एक साइड में रखेंगे। और ब्रेड के किनारों पे हम थोड़ा पानी लगाएंगे। पानी लगाने से हमारी जो ब्रेड है वो फटाफट से चिपक जाती है। तो इसी तरह से हम इस तरफ भी अच्छे से पानी लगा देंगे। और अब इसको इस तरह पलट के आराम से हाथों की सहायता से दबाते हुए सारे किनारों को अच्छे से सील कर देंगे, जिससे कि हमारी जो स्टफिंग है वो बाहर ना आए। थोड़ा सा और पानी लगा देंगे किनारों पे। ये देखिए, जहाँ भी आपको लगे सूखा है आप उसमें थोड़ा और पानी लगाइए इस तरह से। और ये देखिए, ये परफेक्टली चिपक जाएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इनको, पानी से तुरंत ही चिपक जाती है ब्रेड। ये देखिए, और आप चाहें तो इस तरह से फोक लेके और उससे इस तरह से इसको प्रेस करके एक अच्छा सा डिज़ाइन भी इसमें हम बना सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से हमें प्रेस करना है चारों किनारों से और ये रेडी है। ये देखिए, तो इसी तरह से मैंने सारी ब्रेड को तैयार कर लिया है। और इसे फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है और उसमें तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इन्हें फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम नहीं रखनी है, मीडियम फ्लेम पे ही बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएंगे कुछ ही मिनट में। जब ये एक साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, ये देखिए, तो हम इस तरह से आराम से इसे पलट के दूसरी साइड से भी अच्छा गोल्डन फ्राई होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए, अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। तो एक बार और हम इस तरफ से इसको थोड़ा सा और गोल्डन फ्राई कर लेंगे, बस एक दो मिनट के लिए, और ये रेडी है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से एक्स्ट्रा तेल को छानते हुए हम इन्हें टिश्यू पेपर पे ऐसे निकाल लेंगे। और इसी तरह से हम अपने बाकी के भी पिज़्ज़ा paneer Pockets फ्राई कर लेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, पिज़्ज़ा paneer पोकेट हमारे बनके तैयार हैं। बहुत ही झटपट से बनने वाली रेसिपी है, देखा आपने। और ingredient जो भी आपके घर में अवेलेबल हो, ब्रेड के साथ में आप जो स्टफिंग बनाते हैं उसमें आप कोई भी वेजिटेबल कुछ भी डाल सकते हैं, या आप सिर्फ paneer का भी इसे paneer के मसाले के साथ भी स्टफ़ करके बना सकते हैं। बहुत ही इजी है, लेकिन बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में मुझे बताइए कि आपकी ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं फिर किसी और रेसिपी में।